हेलो मित्रों आज यानी 11 मार्च को महाशिवरात्री का महापर्व है महाशिवरात्री का त्योहार शिव उपासकों के लिए सबसे बड़ा पर्व माना जाता है और इसलिए आज हम आपके लिए इस मौके पर लेके आ गए हैं शिव जी से जुड़े कुछ रोचक जानकारियां तो चलिए ज़्यादा समय ना गवाते हुए आपको बताते हैं शिव जी से जुड़ी कुछ रोचक बातें भगवान शिव को कई नामों से पुकारा और पूजा जाता है भगवान शिव को भोले नात भी कहा जाता है भोले नात यानि जल्दी प्रसन होने वाले देव भगवान शंकर की आरादना और उनको प्रसन करने के लिए विशेश सामगरी की जरूरत नहीं होती है भगवान शिव, जल, पत्तियां और तरा-तरा के कंद मूल को अर्पित करने से ही जल्द प्रसन्न हो जाते हैं बेल पत्र भगवान शिव को विशेश रूप से प्रिय होती है नमबर दो शिवलिंग मंदिर के बाहर क्यों? आपने देखा होगा सभी मंदिरों में शिवलिंग मंदिर के गर्भ ग्रह में नहीं बलकि बाहर होते हैं भगवान शिव ऐसे अकेले देवता हैं जो गर्भ ग्रह में नहीं होते हैं भगवान शिव अपने भक्तों का विशेश ध्यान रखते हैं उनके दर्शन दूर से ही सभी लोग चाहें वो बच्चे हों बुड़े हों आदमी हों या फिर महिलाए हों कर सकते हैं किसी भी शिव मंदिर में पहले हमें शिव के वाहन नंदी के दर्शन होते हैं शिव मंदिर में नंदी का मुह शिव लिंग की ओर होता है आखिर नंदी शिवलिंग की ओर ही मुख करके क्यों बैठा होता है दरसल नंदी शिव जी का वाहन है नंदी की नजर अपने आरादी की ओर हमेशा होती है नंदी के बारे में याभी माना जाता है कि ये पुरुशार्थ का प्रतीक भी है नमबर चार, शिव जी को बेल पत्र क्यों चढ़ाते हैं? शिव जी को बेल पत्र चढ़ाने को लेकर एक छोटी सी कहानी है तो आईए हम आपको वो कहानी बताते हैं दरसल समुद्र मंथन के समय विश के प्रभाव से शिव जी का मस्तिश्क गर्म हो गया ऐसे समय में देवताओं ने शिव जी के मस्तिश्क पर जल उडेलना शुरू किया जिसके बाद उनके मस्तिश्क की गर्मी कम हुई बेल के पत्तों की तासीर भी ठंडी होती है इसलिए शिव जी को बेल पत्र भी चढ़ाया गया इसी समय से शिव जी की पूजा जल और बेल पत्र से शुरू हो गई बेल पत्र और जल से शिव जी का मस्तिश्क शीतल रहता है और उन्हें शान्ती मिलती है इसलिए बेल पत्र और जल से पूजा करने वालों पर शिव जी प्रसन्न होते है तो दोस्तो फिलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही तमाम ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को लाइक करना शेर करना बिलकुल न भूलें हफता वसूल कामना करता है कि महाकाल की कृपा आप सभी पर बनी रहे